Hello friends and welcome back to my channel. मैं हूं श्वेता और फ्रेंड्स आज मैं लेके आई हूं bread upma की रेसिपी। Bread से अक्सर हम सैंडविच बनाते हैं, ब्रेड रोल्स बनाते हैं, बट आज हम बनाने वाले हैं bread upma जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, हेल्दी और delicious होता है। तो इसके लिए मैंने लिया है पैन, थ्री टेबल स्पून के बराबर ऑयल ऐड किया, इसे अच्छे से गर्म होने देते हैं। वन टीस्पून के बराबर सरसों के दाने ऐड करना है और इसे अच्छे से क्रैकल होने के बाद मैंने इसमें डाला है प्याज। तो इसमें मैंने एक बोल के बराबर बारीक कटा हुआ प्याज ऐड किया है, तीन हरी मिर्च बारीक कटा हुआ ऐड किया है। आप चाहे तो जैसे भी अपने हिसाब से कम ज़्यादा मिर्च डाल सकते हैं। दस से बारह करी लीव्स ऐड किया है। तो ये जो क्लिप था मेरे से हट गया था तो ये मैं नहीं ऐड कर पाई। एक्चुअली मैंने मोबाइल को ऑन नहीं किया था उस वक्त, इसलिए मैं बता दे रही हूँ। तो इसे अच्छे से सौटे कर लेना है एक से दो मिनट। तो onion अच्छे से कुक हो चुका है। अब मैंने इसमें डाला है vegetables. आप अपने पसंद का कोई भी वेजिटेबल डाल सकते हैं। ये टू टेबल स्पून के बराबर ईच लिया है मैंने। जैसे इसमें पत्ता गोभी ऐड किया है, बारीक कटा हुआ मैंने प्याज डाला है, साथ में कॉर्न डाला है, कैप्सिकम डाला है यानी शिमला मिर्च, और ये फ्रोज़न कॉर्न है, ये बहुत ही जल्दी से पक जाता है। और इसे हम हाई फ्लेम पर स्टर फ्राई करेंगे दो मिनट के लिए। फिर इसके बाद हम डालेंगे कुछ मसाले, जिसमें मैंने डाला है चिली फ्लेक्स वन टीस्पून के बराबर, वन टीस्पून मैंने लिया है black pepper powder, one teaspoon mixed herb लिया है और वन एंड हाफ टी स्पून के बराबर आपको नमक ऐड करना है। और इसमें मैं डालने वाली हूँ एक्स्ट्रा फ्लेवर के लिए पाव भाजी का मसाला, जिससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो मैंने इसमें वन टीस्पून के बराबर जो पाव भाजी मसाला है वो ऐड किया है। अगर आपके पास नहीं है तो स्किप कर सकते हैं। One tablespoon tomato sauce add करना है, वन टीस्पून विनेगर ऐड किया है। अब इसे मीडियम फ्लेम पर थर्टी सेकेंड्स के लिए कुक कर लेते हैं ताकि जो भी हमने सॉस मसाले ऐड किए हैं अच्छे से वेजिटेबल में कोट हो जाए। अब मैं इसमें डालूंगी पीसेस में कट किए हुए अराउंड फाइव टू सिक्स मैंने ये ब्रेड स्लाइसेस लिए हैं। आप चाहे तो ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं, मैंने वाइट ब्रेड लिया है, छोटे पीसेस में कट कर लिया है। और इसमें वन टेबल स्पून के बराबर हल्का सा पानी आपको छिड़क देना है और फ्लेम को बिल्कुल मीडियम टू स्लो रखना है। और इसे फ्यू मिनट्स के लिए हम कुक करेंगे मिक्स करते हुए। और इसके बाद हम इसमें डालने वाले हैं कोरिएंडर लीव्स यानी धनिया पत्ता डाल के आप इसे सर्व कीजिए गर्मा गर्म। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और delicious बनता है। तो फ्रेंड्स आज की रेसिपी पसंद आए तो like share subscribe कर लीजिएगा अगर नए हैं मेरे चैनल को। मिलते हैं कोई नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा एंड बाय बाय।